दोस्तों, Subscribe करें YouTube channel all about medicine को, साथ ही प्रेस करें बेल आइकन जिससे आप पा सके Medicine अपडेट सबसे पहले। दोस्तों, आज सीखते हैं दवा drotaverin के बारे में। Drotaverin antispasmodic group की दवा है। यह टेबलेट, कैप्सूल और सिरप फॉर्म में अवेलेबल है। इसके इंजेक्शन फॉर्म भी अवेलेबल है मार्केट में। फ्रेंड्स, जो टेबलेट आती है इसकी फिल्म कोटेड होती है और जो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके एब्जॉर्ब होती है, वो इस टेबलेट को तोड़े नहीं, बिना तोड़े ही इसे आपको निगलना होता है। फ्रेंड्स, इसके ब्रांड की बात करते हैं, जिस नाम से आप इसको जानते हैं, ड्रोट नाम से ये मार्केट में आती है, ड्रोट डीएस नाम से आती है, ड्रोटिकाइंड, डिटो, ड्रोटाविन और भी खूब सारे ब्रांड्स एरिया के हिसाब से अलग अलग है। और इसकी जो स्ट्रेंथ है टेबलेट और कैप्सूल की 40 मिलीग्राम और 80 मिलीग्राम टेबलेट कैप्सूल की स्ट्रेंथ है। और सिरप की जो स्ट्रेंथ है 10 मिलीग्राम पर 5 एम एल और 20 मिलीग्राम पर 5 एम एल से अवेलेबल है। इस दवा को आप खाना खाने के तुरंत पहले या तुरंत बाद दोनों समय ले सकते हैं। अब बात करते हैं drotaverin की यूज की, किस किस बीमारी में इसका यूज होता है, किससे रिलीफ देती है। Drotaverin का जो यूज है, जो प्रयोग है, पेट के स्मूथ मसल्स के दर्द में तथा इसमें पेट में हल्का सा दर्द के क्राम्प चलने पर लिया जाता है, उस दर्द को खत्म करता है। इसके साथ ही drotaverin का प्रयोग इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के दर्द को खत्म करने के लिए किया जाता है। इरिटेबल बाउल सिंड्रोम जो है आंतों की एक बीमारी है जिसमें आंतों में बहुत तेज दर्द होता है। इस दर्द के निवारण हेतु drotaverin का यूज किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म के दौरान जो पेट में दर्द होता है उस दर्द को खत्म करने के लिए भी drotaverin का यूज लिया जाता है। और साथ ही मिसकैरेज होने पर या बच्चे के जन्म के समय जो महिलाओं को दर्द होता है उससे निजात पाने के लिए drotaverin का यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, पथरी जो रहती है, kidney stone, gall bladder stone, इसके कारण जो दर्द होता है उससे भी दूर करने के लिए drotaverin का यूज होता है। Drotaverin का जो ऑनसेट ऑफ एक्शन है, कार्य करना जो शुरू करता है, ये टेबलेट या कैप्सूल लेने के तुरंत 30 मिनट बाद अपना ये कार्य करना शुरू करेगा और ड्यूरेशन ऑफ जो एक्शन है 4 से 6 घंटे रहता है इसका। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, किन किन व्यक्तियों को, किन किन मरीजों को ये दवा नहीं लेनी चाहिए, किसे नहीं देनी चाहिए। यदि कोई मरीज drotaverin से एलर्जिक है तो उस मरीज को, और यदि मरीज का लीवर डैमेज है या किडनी डैमेज है और साथ ही उसे हार्ट की कोई प्रॉब्लम है, हार्ट डिजीज है, तो इस दवा का सेवन उन पेशेंट को नहीं करना चाहिए। Drotaverin एक प्रिस्क्रिप्शन Medicine है जो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही दी जाती है। और जब भी आप डॉक्टर को दिखाएं तो अपनी जो रेगुलर Medicine है जो आप ले रहे हैं उनके बारे में डॉक्टर को जरूर बताएं। साथ ही जिन Medicine से, Medicine से आप एलर्जिक हैं उन Medicine के बारे में भी जरूर बताएं।
दोस्तों, प्रेग्नेंट वुमेन को जब ये drotaverin दी जाती है, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे दी जाती है, इसे कैटेगरी सी में रखा गया है और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी drotaverin दी जा सकती, लेकिन सिर्फ डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर। डॉक्टर को अगर जरूरत महसूस होगी तो ही वो drotaverin प्रेग्नेंट वुमेन और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को देगा। अब बात करते हैं साइड इफेक्ट की। कॉमन जो साइड इफेक्ट देखे गए हैं drotaverin के, उनमें है ब्लड प्रेशर कम हो जाता है पेशेंट का, पेशेंट को चक्कर आने लग जाते हैं, सिर दर्द अचानक से शुरू हो जाता है, हृदय की धड़कन बढ़ जाती है, पेशेंट को अनईजी सा फील होता है और बेहोशी सा भी उसे लगने लगता है। अगर इन सभी लक्षणों में कोई आपको दिखाई दे तो दवा का सेवन तुरंत ही बंद करें और अपने डॉक्टर को दिखाएं। और फ्रेंड्स, एक सलाह है मेरी, सेल्फ मेडिकेशन जो है बिल्कुल सेफ नहीं है। किसी को भी सेल्फ मेडिकेशन खुद से दवाइयां नहीं लेनी चाहिए, डॉक्टर को दिखा के फिर ही दवाई लें। और इनकेस बहुत इमरजेंसी है तो आप ओटीसी जो medicine आ रही है उसकी सिंगल डोज अपने फार्मासिस्ट को पूछ के ले सकते हैं। दोस्तों, ये जो वीडियो था दवा drotaverin के बारे में था, इसे ज्यादा से ज्यादा Share करें और इसको लाइक और कमेंट करें। और अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ और देख रहे थे अपना यूट्यूब चैनल।